सुबह सुबह जल्दी उठकर एक चीज़ जरूर खा लेना, पूरे साल जमकर पैसा आएगा। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि सुबह ये एक चीज़ जो भी खाएगा उसके घर में जमकर पैसा आएगा। इसी के साथ दोस्तों हम जानेंगे कुछ ऐसे कामों के बारे में जिससे कि व्यक्ति रंक से राजा बन सकता है। माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव आप पर बरसती रहेगी। तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों सवेरे सवेरे उठकर ये एक चीज़ जरूर खा लेनी चाहिए, इससे जीवन भर धन की कमी नहीं होती। साल भर धन ऐश्वर्य के चक्कर में भटकना नहीं पड़ता, भागना नहीं पड़ता। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि सवेरे सवेरे ये एक चीज़ जो मनुष्य खा लेता है उसके घर में धन वैभव यश कीर्ति बड़ी तेजी से आकर्षित होते हैं। वो व्यक्ति रातों रात करोड़पति बन जाता है, माता लक्ष्मी कृपा पा लेता है। दोस्तों सुबह को हम अपने जीवन का सुखमय तथा अपना संपूर्ण धन मानते हैं। मान लीजिए अगर आपके जीवन में अंधेरा हो जाए तब आप क्या करेंगे? शास्त्रों के अनुसार ऐसा माना जाता है कि एक सफल जीवन में सुबह का आनंद पूर्वक सुख अगर प्राप्त हो जाए तो वो मनुष्य माता लक्ष्मी जी की कृपा पा लेता है। इसीलिए ही तो कहा जाता है कि सफल जीवन का पैमाना सुबह की एक अच्छी शुरुआत को माना गया है। भगवान श्री कृष्ण जी के अनुसार व्यक्ति के वो सभी मार्ग सुबह की शुरुआत में ही खुलते हैं जो आप प्राप्त करना चाहते हैं। इसीलिए ऊर्जा, यज्ञ, तीर्थ यात्रा, कोई भी शुभ मंगल कार्य तथा शुभ विवाह सुबह के समय ही संपन्न किए जाते हैं। जो व्यक्ति सुबह सूर्य उदय होने से पहले अगर ये एक चीज़ खा लेता है तो उसके घर में कभी भी धन की कमी, अन्न की कमी नहीं होती। ऐसे व्यक्ति घर में सुख संपत्ति धन ऐश्वर्य से यानी कि प्राप्त करता है और सदैव उसके घर में ये चीज़ें भरी रहती हैं और माता लक्ष्मी कृपा सदैव उस पर बनी रहती है। दोस्तों यहाँ तक कि शिव पुराण में भी बताया गया है कि सुबह सुबह यह एक चीज़ जरूर खा लेनी चाहिए, इससे संपूर्ण धन की प्राप्ति होती है और व्यक्ति जो भी काम करता है उसमें सफलता जरूर हासिल होती है। तो आइए जान लेते हैं कि वो ऐसी कौन सी चीज़ है जो सुबह के समय आपको ज़रूर खा लेनी चाहिए। और साथ ही हम जानेंगे कुछ ऐसे ही और काम जिनसे आप भगवान श्री कृष्ण जी के साथ साथ माता लक्ष्मी जी को भी प्रसन्न कर सकते हैं। दोस्तों नंबर वन, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि मनुष्य को सुबह उठकर धरती को स्पर्श अवश्य करना चाहिए। इससे मनुष्य के ऊपर पूरा दिन सकारात्मक ऊर्जा का संचार बना रहता है। ऐसे व्यक्ति एक बड़ी जीत हासिल करता है। धरती माता हमारा बोझ उठाती हैं, इसीलिए शास्त्रों में बताया गया है कि सुबह उठकर धरती माँ को स्पर्श अवश्य करना चाहिए। इसमें आपको जो आपके बिगड़ते काम है वो भी बनने लग जाएंगे। आप जिस भी काम में हाथ डालेंगे वो सफल हो जाएगा। सुबह सुबह अगर आप हाथ जोड़कर आप माता लक्ष्मी जी का ध्यान करें और अपने चेहरे पर लगाएं दोनों हथेलियों को रगड़कर, तो माता लक्ष्मी कृपा पूरे साल बनी रहती है। कभी भी धन की कमी नहीं होती, माता लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। नंबर दो, गंगा जल। गंगा जल का हमारे शास्त्रों में बहुत ही महत्व है। पुरानी कथाओं के अनुसार गंगा एक ऐसी नदी है जिसमें स्वयं देवी देवताओं ने स्नान किया है, इसलिए गंगा के जल को बहुत ही ज़्यादा पवित्र माना गया है। रात को सोते समय तांबे के एक लोटे में जल भरकर उसमें थोड़ा सा गंगा जल आप अवश्य मिला लें और पूरी रात आप सिरहाने के पास रखिए और सुबह के समय इस जल को अपने बिस्तर पर इसके छींटे मारें और फिर जल को पी लें। नियमित ऐसा करें। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि नियमित जो मनुष्य ऐसा करता है उसे युगों युगों की प्राप्ति होती है। ऐसे व्यक्ति लक्ष्मी जी की कृपा से रंक से राजा बन जाता है। मान्यता कि अगर मृत्यु के समय व्यक्ति के मुंह में यदि गंगा जल डाल दिया जाए तो उसके पाप यानी कि कर्म नष्ट हो जाते हैं और उसे मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। गंगा जल कभी भी अशुद्ध नहीं होता और ना ही वो सड़ता है। नंबर तीन, गंगा जल का छिड़काव कई दिव्य शक्तियों से भरा रहता है। शिव पुराण में भी बताया जाता है कि नियमित कपड़ों पर गंगा जल का छिड़काव करने से व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति होती है और वो व्यक्ति स्वर्गलोक की प्राप्ति कर लेता है। नंबर चार, दोस्तों अगर आप नहाने के पानी में सुबह सुबह दो चार बूंदे गंगा जल डालकर उसे उस पानी से नहाते हैं तो आपके सभी बुरे कर्म नष्ट हो जाते हैं, सकारात्मक ऊर्जा प्राप्ति होती है। तो दोस्तों सुबह के समय चाहे कुछ करे या ना करे, परंतु नहाने के पानी में आप दो चार बूंद गंगा जल डालकर जरूर आप नहा लेनी चाहिए। इससे व्यक्ति को कामयाबी प्राप्त होती है। गंगा जल जब शरीर पर पड़ता है तब हमारे अंदर जितने भी नकारात्मक ऊर्जाएं होती है वो सब खत्म हो होने लगती है, जिसकी वजह से हमें कामयाबी प्राप्त होती है। हमारे कुंडली में जितने भी दोष होते हैं वो सब खत्म हो जाते हैं। गंगा जल की कुछ बूंदें पानी में डालकर नहाने से जो लोग शनि ग्रह से पीड़ित हैं, राहु केतु से पीड़ित हैं, वो सब तुरंत खत्म होने लगता है। नंबर पाँच, दोस्तों सनातन धर्म में लौंग को बहुत ही पवित्र माना गया है। पूजा पाठ आदि की चीज़ों में लौंग का विशेष महत्व है। माना जाता है कि लौंग में माता दुर्गा और माता लक्ष्मी जी का वास होता है। तो ऐसे में आप सोते समय तकिए के नीचे लौंग आप रख लें और सुबह के समय जब आप उठें तो लौंग को आप ज़रूर खा लें। लौंग को खा लेने से माता लक्ष्मी कृपा बरसती है और दोस्तों आपको अनेक प्रकार के धन लाभ भी मिलते हैं। सुबह के समय आपको यानी कि लौंग ज़रूर खा लेनी चाहिए। दोस्तों आइए जान लेते हैं कि सुबह के समय कौन सी चीज़ है जो आपको भगवान श्री कृष्ण जी के अनुसार व्यक्ति को ज़रूर खा लेनी चाहिए।
नंबर वन, दोस्तों, जब भी आप सुबह के समय काम पर जाते हैं तो घर से निकलने से पहले आपको भगवान पर चढ़ाए गए फूलों में से एक पत्ता आशीर्वाद समझकर ज़रूर खा लेनी चाहिए। इससे स्वयं भगवान की और ईश्वर की कृपा आप पर बनी रहेगी। आप जो भी काम करेंगे संपूर्ण सफलता प्राप्त होगी। फूलों का पत्ता भगवान को चढ़ाई गई हो या फिर माला हो, उससे भी निकाल कर खा सकते हैं। चरणों के पास भी हो, उससे भी ले सकते हैं। नंबर दो, जब आप सुबह सुबह घर से बाहर निकलते हैं कामकाज के सिलसिले से तो उस समय आप जो भगवान को चढ़ाया हुआ चावल होता है, उससे दो चार दाने आप निकाल कर ज़रूर खा लें। या फिर आप आप क्या करें कि सुबह सुबह जब पूजा पाठ करें तो आप चावल चढ़ा दें और फिर उससे थोड़े से दो चार छः दाने निकाल कर आप ज़रूर सुबह सुबह खा लें। तो माता लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त होती है, कभी भी धन की कमी नहीं होती। नंबर तीन, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जब आप किसी अच्छे काम के लिए बाहर जाएँ तो मीठा अवश्य खा लेनी चाहिए। लेकिन याद रहे कि सुबह के समय मीठा खाना जो सर्वोत्तम माना जाता है, उसमें से अगर आप दही और मिश्री या फिर दही के साथ थोड़ा सा गुड़ मिला के खा लें तो सुबह की जो शुरुआत होती है काफ़ी अच्छी होती है, लाभ होता है। दही शक्कर भी खाने से कामों में सफलता मिलती है। माता लक्ष्मी जी आकर्षित होती हैं और पूरे जीवन आपको धन धन में बरकत होती है और जल्द आपको कामयाबी मिल जाती है। धन से मालामाल बन जाते हैं। सुबह के समय आप जैसे कि लौंग इलायची खा लें या फिर आप सुबह के समय आप थोड़ा सा गुड़ खा लें, गुड़ के साथ थोड़े से घी मिला लें। घी और गुड़ भी खाना बेहद अच्छा होता है या फिर आप चाहें तो घी और शक्कर मिला के आप खा लें, क्योंकि घी और शक्कर खाने से भी शुभ होता है। कहीं पर भी आप अपने घर से जैसे ही बाहर जाएँ तो दही शक्कर ज़रूर खा के जाएँ तो ये शुभ माना जाता है। हर कार्य में सफलता मिलती है, कार्य में वृद्धि होती है, संपूर्ण शुभ फलों की प्राप्ति होती है, कभी भी जीवन में असफलता हासिल नहीं होती है। तो दोस्तों सुबह सुबह ज़रूर जल्दी उठकर आपको ये चीज़ ज़रूर खा लेनी चाहिए। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, माता लक्ष्मी कहती हैं कि पूरे साल जमकर पैसा आता है, धन धान की कमी नहीं होती। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखिएगा जय माँ लक्ष्मी। साथी वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय माँ लक्ष्मी, जय श्री कृष्ण।